उन्हें तुम्हें वो नहीं दिखे?
है ना? हाँ।
छह लोग जो मारे गए और अनगिनत लोग अभी लापता है, वो नहीं दिखे तेरे को? रोहिंग्या मार रहे ना नू में, मेवात में चिल्ला रहे हो ना तुम अब।
हाँ।
वहाँ आईडी लेके नहीं गए तुम, वहाँ कैमरा नहीं लेके गए वहाँ।
नहीं गए। नहीं गए।
गए नहीं, जा नहीं सकते हो, मार दिए जाओगे तुम, आईडी लेके जाओगे, खत्म कर दिए जाओगे।
हाँ।
जैसे वहाँ पुलिस अधिकारी, होमगार्ड और लोगों को मार दिया गया, जो सनातन धर्म के आधार पर जलाभिषेक की यात्रा करने जा रहे थे, उनका क्या दोष था?
हाँ।
जलाभिषेक की यात्रा सावन के महीने में शंकर जी के लिए करने जा रहे थे, पत्थर ऊपर रखकर फेंके गए, ऊपर पेट्रोल बम रखे गए, गोलियां रखी गई, बंदूकें रखी गई, वहां से फायरिंग हुई। पुलिस को एयर ड्रॉप करना पड़ा, घेरा इतना था लोगों का, पुलिस को ऊपर से एयर ड्रॉप करके उतारना पड़े। गर्भवती महिलाएं, बच्चियां, बच्चे बंधक बना लिए गए।
हाँ।
थाना साइबर क्राइम पुलिस, जो थाने का गेट खुलते ही लोगों में भय व्यक्त होता है, लोग थाने के आगे से निकलते नहीं हैं, बैरिकेड लगा होता है, एक पुलिस वाला वर्दी में खड़ा होता है, अपराधी रास्ता बदल देता है, भाग जाता है, हट जाता है।
हाँ।
और वहां अपराधियों ने यही रोहिंग्या, जिनको घुसने पर तुम्हें कोई पाबंदी नहीं है, सीमा के लिए पाबंदी है, वही थाने में गेट जब बंद कर लिया पुलिस वालों ने, अपनी जान बचाने के लिए बैठे रहे, छुप गए, बस से लाके दीवार तोड़ दी गई और उसके अंदर गाड़ियां घुसी, हथियारों से गोलियां चली, बसें जलाई गई, गाड़ियां फूकी गई, सरकारी संपत्ति को जलाया गया।
हाँ। पाबंदी। हाँ। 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 गोलियां चली। हाँ। हाँ।
तब आपकी आईडी भी नहीं गई, कैमरा भी नहीं गया।
तो सर आप जो है जब ये बात करते हैं तो वही सरकार है ना जो हिंदू के रक्षा के लिए जाना जाता है, उसी उन्हीं के राज में ये सब हो रहा है।
यही तो ओ बाबा, तो उन्हीं के राज्य में हो रहा है, उन्हीं के राज्य में का सुरक्षा करवा रहे हैं ना आप।
हाँ, उन्हीं के राज में कहाँ सुरक्षा है? हाँ।
तो जब योगी जी का फार्मूला आया, बुलडोजर बाबा आए haryana में, तब क्यों चिल्लाने लगे तुम?
हाँ।
तब क्यों चिल्लाने लगे? तब तुम ही लोग तो चिल्लाने लगे, थोड़े दिन और चल जाने देते, जरा पता चल जाता।
हाँ। हाँ।
जब छह साल से वहां उत्तर प्रदेश में कोई दंगा नहीं हुआ और माफिया आतंक समाप्त हो गया, तो Nuh मेवात में भी इतने दिनों से जमे बैठे थे, उनका भी निपटारा हो जाने देते ना, क्यों चिंता कर रहे हो?
हाँ।
हो जाएगा।
अब जो है दिया है, जो गाड़ी सब ज- फूक दिया है, उसका आप कैसे लौटेगा?
भर जाना भुगतेंगे। खट्टर साहब ने फाइल पढ़ ली है योगी जी की, महाराज जी की फाइल पढ़ ली, कैसे कैसे काम करते हैं, अब सब वसूली होगी उन्हीं से, देखना।
हम्म। उसमें बहुत सारे निर्दोष भी जा रहे हैं।
कौन कहता निर्दोष है?
वैसे तो है, है ना?
उन्हें तुम्हें वो नहीं दिखे?
हाँ।
छह लोग जो मारे गए और अनगिनत लोग अभी लापता है, वो नहीं दिखे तेरे को?
नहीं।
नहीं दिखे? देख जाके वहां, पहले देख फिर बोल इस बात को कि निर्दोष लोग हैं वो, वो निर्दोष हैं जिन्होंने गोलियां चलाई, बच्चों पे गोलियां, डेढ़ साल के बच्चे को बाप कैसे बचाता घूमा, ये देखना वहां जाके, लोगों से पूछना।
हाँ। नहीं। हाँ। अब तक जितने लोगों के पर जो है एफआईआर होता है उसमें 80 परसेंट एफआईआर को जो है झूठा माना जाता है, तो आप कैसे इसे सही साबित करें?
वो झूठा, वो सब कहते रहते हैं, सब एफआईआर वाले सब झूठे कहते रहते हैं, सारे एफआईआर वाले झूठे कहते रहते हैं, सब सही है एफआईआर, सब सही है एफआईआर।
हाँ। तो क्या सारा एफआईआर सही होता है? सही। हाँ।